जय जय श्री राधे। प्रिय भक्तों, बहुत से साधकों का प्रश्न रहता है कि अपनी योग्यता को समझकर हम अपने साधन का निर्माण कैसे करें। पूरा वीडियो अवश्य देखें और हिंदी में पढ़ने के लिए आप वेबसाइट www.divyagyan.com पर भी जा सकते हैं। विवेक शक्ति, क्रिया शक्ति और भाव शक्ति, इन्हीं के आधार पर योग्यता का पता लगता है। योग्यता में भेद होता है, रुचि में अधिक भेद नहीं होता। सभी sadhak चाहते हैं कि जो सबसे अच्छी चीज हो वही हमें मिले। सबसे अच्छी चीज एक ही होती है, उसमें प्रकार भेद हो सकते हैं, परंतु वस्तु भेद नहीं होता। योगी उसी को योग कहता है, विश्वासी उसी को ईश्वर कहता है, विवेकी उसी को बोध कहता है। योग्यता और रुचि के अनुसार ही साधन का निर्माण होता है। sadhak को चाहिए कि अपनी योग्यता और रुचि का ठीक ठीक अध्ययन करे, उसमें अपने को धोखा न दे, अर्थात दूसरों की ओर देखकर योग्यता और रुचि से विरुद्ध साधन का लालच न करे। रुचि sadhak में स्वाभाविक होती है, वह किसी दूसरे से प्राप्त नहीं होती। समझ दूसरे से प्राप्त हो सकती है और होती है। अतः sadhak को अपने स्वभाव का अध्ययन करना चाहिए। दो व्यक्तियों का भी स्वभाव सर्वथा एक सा नहीं होता, इसलिए योग्यता और स्वभाव के भेद से साधन में भेद होगा, परंतु सफलता में सबकी एकता हो जाएगी। उपाय में भिन्नता और फल में एकता, इसी का नाम साधन है। सांसारिक वस्तुओं की प्राप्ति कर्म के फलस्वरूप होती है, इसलिए कर्म के फल में एकता नहीं होती। अपनी योग्यता के अनुसार जैसा कर्म किया जाता है वैसा ही फल मिलता है, परंतु सबसे श्रेष्ठ वस्तु के लिए अर्थात भगवत प्राप्ति के लिए जो साधन किया जाता है उसके फल में भेद नहीं होता। sadhak को विचार करना चाहिए कि क्या मैंने अपनी प्राप्त शक्ति का सदुपयोग कर लिया है या कमी रखी है। विचार करने पर मालूम होगा कि कमी रखी है, मैंने अपने को पूरा नहीं लगाया है। हर एक मनुष्य अपने मन में भरी हुई बातों को पूरे पूरे ढंग से बाहर नहीं निकालता, किंतु ऊपर से कुछ न कुछ भरता रहता है। अतः sadhak को चाहिए कि अपने मन को टटोले, उसमें क्या क्या भरा है उसे भलीभांति देखे और सोचे कि मुझ में कौन सी ऐसी असमर्थता है जिसने मुझे अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंचने दिया। अवश्य ही मुझे किसी ऐसे सुख में रस आता है जिसने मुझे फंसा रखा है। इस प्रकार सोचकर उस रुकावट को विवेक बल से अथवा विश्वास बल से दूर करे, तभी वह साधन में अग्रसर हो सकता है।
आश्चर्य तो इस बात का है कि sadhak को जो कुछ करना चाहिए उसे करता भी नहीं और न करने के दुख से दुखी भी नहीं होता। वह जितना समय और मन अनावश्यक कामों में लगाता है उतना अपने लक्ष्य की पूर्ति के लिए नहीं लगाता। यदि sadhak अपने मन की वास्तविकता को विवेक के प्रकाश में खोलकर रखे तो उसे मालूम होगा कि मेरे मन में बहुत से ऐसे संकल्प भरे हैं जिनको मैं न तो पूरा करता हूँ और न मिटाता ही हूँ। यही कारण है कि मेरा मन संकल्पों के जाल में फंसा रहता है और शुद्ध नहीं हो पाता। चित्त शुद्ध न होने के कारण ही मुझे अपने लक्ष्य की प्राप्ति में विलंब हो रहा है। मनुष्य अपने मन के असली फोटो को छिपाता चला जाता है और वह जो जानता है उसके विपरीत आचरण करता है। साधारण मनुष्यों में और संत में यही अंतर होता है कि संत तो जैसा जानता है वैसा मानता है और जैसा मानता है वैसा करता है, परंतु साधारण व्यक्ति ऐसा नहीं करते। अतः sadhak को संतों का अनुकरण करना चाहिए। मनुष्य की स्थिति सदैव एक सी नहीं रहती, बदलती रहती है। अतः sadhak को सोचना चाहिए कि जब मैं वर्तमान स्थिति से अलग हो जाऊंगा तब कहाँ और कैसे रहूंगा। इसका विवेक पूर्वक अध्ययन करने से sadhak प्राप्त स्थिति से ऊपर उठने के लिए अग्रसर हो सकता है। प्यारे भक्तों, भोगों की रुचि हमेशा बदलती रहती है। एक रुचि की पूर्ति होते ही दूसरी पैदा हो जाती है। इस प्रकार रुचि की उत्पत्ति और पूर्ति के जाल में प्राणी फंसा रहता है। जिसको वह बुरी बात समझता है उसे भी करता रहता है, परंतु रुचि की पूर्ति के रस से मोहित होने के कारण उसके करने का दुख नहीं होता और जो सबसे अच्छी चीज है उसे न पाने का भी दुख नहीं होता। इसलिए sadhak अपने लक्ष्य की ओर नहीं बढ़ पाता। यदि उसके जीवन में वास्तविक दुख का उदय हो जाए तो उसे बहुत शीघ्र लक्ष्य की प्राप्ति हो सकती है। जिस चिंतन को मनुष्य विचार के द्वारा व्यर्थ समझता है, जिसमें मन को नहीं लगाना चाहता, उसमें तो उसका मन लगा रहता है और जिसमें लगाना चाहता है उसमें नहीं लगता, तथापि वह दुखी नहीं होता। इसका एकमात्र कारण यही है कि अपने लक्ष्य के महत्व को न जानने के कारण उसकी आवश्यकता का उसे ज्ञान नहीं है, इसलिए उसकी तीव्र लालसा नहीं है। अतः sadhak को चाहिए कि भगवान की महिमा को समझे और उस पर पूरा विश्वास करे एवं अपनी लालसा को सजीव बनावे तथा जब तक वह पूरी न हो जाए तब तक चैन से न रहे।
सांसारिक सुख आने पर उपभोग में जड़ता आती है। सुख भोग में लगे रहने वाले मनुष्य की विवेक शक्ति सो जाती है। अतः sadhak को कभी सुख भोग में नहीं रमना चाहिए। मनुष्य के मन की सब बातें भगवान पूरी नहीं होने देते, इसमें भी उनकी कृपा भरी हुई है। यदि उसके मन की सब बातें पूरी होने लगें तो ऐसी भयानक स्थिति पैदा हो जाए जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। इस पर एक बड़ी सुंदर कहानी है। एक गृहस्थी में तीन व्यक्ति थे, एक पिता, दूसरी उसकी पत्नी, तीसरा उसका लड़का। वे तीनों बड़े दुखी थे, उनके अभाव की पूर्ति नहीं होती थी। शिव और पार्वती उधर से निकले तो पार्वती जी ने कहा, इनको ऐश्वर्य प्रदान करके सुखी बना दीजिए। तब शिव जी ने कहा, ये लोग सुखी होना नहीं चाहते, परंतु यह बात पार्वती की समझ में नहीं आई। तब शिव जी ने पहले स्त्री से कहा, तुम जो चाहो अच्छे से अच्छा वर मांग लो। उसने कहा, मैं चौदह वर्ष की बड़ी सुंदर रूपवती और तंदुरुस्त हो जाऊं। शिवजी ने कहा, ठीक है। वह वैसी ही हो गई। फिर उसके पति से कहा कि तुम भी वर मांग लो। तब पति ने सोचा कि यह स्त्री तो मुझ बूढ़े को छोड़कर दूसरा पति करना चाहती है, अतः उसने वर मांगा कि यह सुकरी हो जाए। तब वह सुकरी हो गई। उसके बाद लड़के को वर मांगने के लिए कहा। उसने मांगा, हम लोग जैसे पहले थे वैसे ही हो जाएं। तब वैसे ही हो गए। शिवजी ने पार्वती जी से कहा, तमाशा देख लिया, ये लोग कहाँ सुखी होना चाहते हैं। अतः यह सिद्ध हुआ कि मनुष्य को अपने वास्तविक सुख दुख का ज्ञान ही नहीं है। वह अपने मन की बात पूरी होने को सुख और पूरी न होने को दुख मानता है। जब मनुष्य सचमुच दुखी हो जाता है तब उस समय उसकी किसी प्रकार के सुख भोग में प्रवृत्ति नहीं होती और भोग वासना का अंत हो जाता है। संसार से अरुचि हो जाती है। तब वह दुख मनुष्य को प्रभु से मिला देता है, क्योंकि सुख भोग की रुचि और प्रवृत्ति से ही मनुष्य भगवान से विमुख होता है और भोग वासना की निवृत्ति से भगवान के सम्मुख और संसार से विमुख होता है। जिसको लोग जीवन कहते हैं, यह जीवन नहीं है, यह तो मृत्यु का ही दूसरा नाम है। एक अवस्था की मृत्यु को ही दूसरी अवस्था का जन्म कहते हैं, जैसे बीज की मृत्यु और पौधे की उत्पत्ति, बाल्यावस्था की मृत्यु और कुमार एवं यौवनावस्था की क्रम से उत्पत्ति। इनमें कोई भी अवस्था स्थायी नहीं है, हर एक क्षण में परिवर्तन होता है। परिवर्तन का ही नाम मृत्यु है। अतः यह जीवन नहीं है। असली जीवन तो वह है जिसमें मरने का डर नहीं है, परंतु लोग इस परिवर्तनशील अवस्था को ही जीवन मानने लगे हैं एवं शरीर इंद्रियों के साथ विषयों के संबंध को ही उन्होंने सुख मान रखा है। वास्तव में शरीर तो एक हाड़ मांस और मलमूत्र की थैली है।
इसकी चाह ने आत्मा की चाह को अर्थात अमर जीवन की चाह को ढक रखा है। भोग की चाह ने मनुष्य को ईश्वर से विमुख कर रखा है। sadhak को चाहिए कि इंद्रियों और विषयों के संबंध से होने वाले सुख भोग की चाह को मिटाकर भगवान के सम्मुख हो जाए। विचार करने पर मालूम होगा कि सब चीज़ों के रहते हुए भी अभाव का अनुभव होता है। इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती। संयोग का अंत होकर वियोग आएगा। सभी वस्तुएं अनित्य हैं, उनका संयोग कैसे रह सकता है? जिसके मन में शरीर रखने की रुचि है, जो शरीर को ही अपना स्वरूप मानता है, वह ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकता। जो वियोग को अपनाता है उसे योग और वैराग्य की प्राप्ति होती है, क्योंकि संसार का चिंतन छूटते ही योग सिद्ध होता है। अतः sadhak को चाहिए कि जो चीज उसे छोड़ती है उसे पकड़े नहीं। प्राप्त कर्तव्य को भगवान के नाते ठीक ठीक पूरा कर देने से जीवन में सुंदरता आती है। सेवा से संसार में सुंदरता आती है। अतः sadhak को चाहिए कि जो काम वह कर सकता हो उससे अपने को बचाए नहीं। जो संकल्प पूरा करने योग्य हो उसे पूरा कर दे, जो पूरा करने योग्य न हो उसे मिटा दे। प्यारे साधकों, जीवन में दोष होना आश्चर्य नहीं है, यह तो मानव का स्वभाव है, परंतु निर्दोषता की मांग ही उसका पुरुषार्थ है। यदि sadhak के हृदय में दोष उत्पत्ति का गहरा दुख हो तो दोष अवश्य मिट जाएगा। गहरे दुख से योगी को योग, विवेकी को भोगों से वैराग्य प्राप्त होकर प्रभु मिलन का मार्ग मिलेगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर अवश्य करें। अब प्रेम पूर्वक बोलिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।